आज हम एकदम परफेक्ट तरीके से थेले जैसा है तिक की चाठ हम घर पर बनाएंगे तो यहाँ पर हमने लिया है सूखी मतर इसमें हम पानी डालेंगे पानी डालकर हम इसे राद भर भीगो कर रख देंगे आप देख सकते हैं मतर अच्छे से फूल गई है अब हम इसमें सी सीटि लगा लेंगे और यह चोला हमारा बनकर तयार हो चुका है अब हम इसमें एड करेंगे रोष्टे धनिय पाउडर जीरा यहाँ पर तीखे के लिए यहाँ पर लाल मेंच पाउडर रट करेंगे इमली का पानी इसमें एड करेंगे अब हमारा जो फोला ह widget तरीके से बन किया था इसमें एड करेंगे एक टेबल स्पून चावल का आटा इससे जो है काफी क्रिस्पी टिक्की बनकर तयार होती है अगर आपके पास अरा रोट है तो उसे भी डाल सकते हैं यहां पर हमने चावल के आटे का इस्तिमाल किया है इन सब को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक एक टिक्की करके सारा हम टिक्की को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे तो इस तरीके से हम सारी टिक्कियों को डाल देंगे तवे पे तो यहां पर हमने कम तेल का इस्तिमाल किया है इस पे नॉनिस्टिक तवे पे बनाया है तो आप अपने प्रीस्पी और उत्ना ही ज़दय टेस्टी चाट बनकर तयार होगा तो आप इस तरीके से दोना तरफ पलट करके इसे golden brown होने तक फ्राइ कर लेंगे इसे golden brown होने में 4-5 मिनिट का टाइम लगेगा तो आप देख सकते हैं इत्दम golden brown हो चुका है और प्रिश्पी बनकर तयार हो चुकी है तो चली अब हम चलते हैं चाट को बनाने के लिए तो सबसे पहले यहाँ पे हमने एक प्लेट में थोड़े से छोले डालेंगे फिर उसके उपर से हम टिक्की डालेंगे टिक्की डालने के बाद फिर हम इसके उपर से छोले एट करेंगे यहाँ पे हम थोड़ा सा डालेंगे बारी कटा हुआ खीरा बारी कटा हुआ टमाटर आइट करेंगे बारी कटी हुई प्याज यहाँ पे आइट करेंगे यहाँ पे थोड़ी सी हरी मिर्च आइट करेंगे तीखे के लिए फिर यहाँ पे आइट करेंगे थोड़ा सा लाल चटनी आइट करेंगे धनिया पत्ती आइट करेंगे आलू भुजिया आइट करेंगे यहाँ पे और नेबू आइट करेंगे और हमारा एकदम परफेक्ट त बनने की जरूरत भी नहीं है तो आपके बच्चे भी गली का अगर ठेले का खाना चाहते हैं और अनहिंदली भी रहता है तो आप इसे घर पर आसानी से बना सकते हैं